Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So NTA UGC NET 2023 paper 1 preparation की मॉक टेस्ट सीरीज में आज मैं आपके लिए रिसर्च एप्टीट्यूड यानी कि शोध परिकल्पना यूनिट नंबर टू का कंप्लीट मॉक टेस्ट लेकर के आई हूँ। इस मॉक टेस्ट में मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस है जो कि अपकमिंग एग्जामिनेशन में एज इट इज आ सकते हैं। सो, इसी के साथ स्टूडेंट्स आप लोगों को सबसे पहले मैं मॉक टेस्ट के रूल्स बता देती हूँ। सो टोटल 25 क्वेश्चंस इस मॉक टेस्ट में आपको मिलेंगे। हर एक क्वेश्चन का वेटेज है two marks and total 50 marks का ये मॉक टेस्ट होने वाला है। इसमें आप लोगों को क्या करना है, जैसे ही क्वेश्चन आपके सामने आएगा आपको वीडियो को पॉज करना है, उसका करेक्ट आंसर खुद ढूंढ करके नोटबुक में नोट करना है एंड वीडियो के एंड में हमें बताना है कि 50 में से आपने कितना स्कोर किया। इससे ये बेनिफिट होगा कि हमें भी पता चल जाएगा कि हमारे स्टूडेंट्स की तैयारी कैसी है एंड साथ ही हमें ये भी पता चल जाएगा कि नेक्स्ट आप लोगों की तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए इस एग्जाम से पहले हम और क्या-क्या कर सकते हैं। सो, आप सभी ने जरूर इन रूल्स को फॉलो करना है, विदाउट चीटिंग किए हुए आप लोगों ने इस मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करना है। तो सबसे पहले हम बेसिक क्वेश्चन से शुरू करेंगे, देन डेफिनेटली हम आगे को डिफिकल्ट क्वेश्चंस की ओर बढ़ते जाएंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, What is the correct sequence of actions in conducting an intervention based action research in education? यानी कि शिक्षा में हस्तक्षेप आधारित क्रियात्मक शोध करने के लिए क्रियाओं का सही क्रम क्या होता है। सो, सिंपल सा क्वेश्चन है, मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ। डायरेक्ट आप लोगों को इतना नहीं समझना, सिर्फ ये देखना है कि एजुकेशन फील्ड में यानी कि स्कूल कॉलेज लेवल पर अगर एक्शन रिसर्च हमें फॉलो करनी है तो कौन से सीक्वेंस को फॉलो किया जाता है। यानी कि आपको ये तो पता ही होगा कि एक्शन रिसर्च क्या होता है, साइक्लिक रिसर्च होता है। एक साइकिल की तरह वो गोल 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 चार फेजेस पे घूमता है। वो चार फेजेस ये हैं, आपको बस ये बताना है कि पहला फेज कौन सा है, उसके बाद कौन सा फेज आएगा। तो ये इस क्वेश्चन में बेसिकली पूछा गया है। बहुत बार स्टूडेंट्स आप लोगों को क्या करना है, क्वेश्चन अगर समझ नहीं आ रहा ना, ऑप्शंस देखिए। ऑप्शन देखने के बाद डायरेक्टली आपको आधी चीजें क्लियर हो जाती हैं कि एग्जैक्टली क्या क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसका वीडियो को पॉज कीजिए एंड इसका आंसर आप नोटबुक में नोट कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option number two. Next question is, which of the following purposes demands action research? So again action research पर बेस्ड क्वेश्चन है। सो कौन से एक्शन, एक्शन रिसर्च का क्या उद्देश्य होता है, क्या उसके मेजर डिमांड होती है? Developing a theory, writing a thesis, solving a classroom problem या फिर टेस्टिंग अ थ्योरी। तो एक्शन रिसर्च बेसिकली फोकस करता है, वीडियो को पॉज कर दीजिए, ये फोकस करता है सॉल्विंग अ क्लासरूम प्रॉब्लम। अब देखो क्यों होता है, जैसे कि प्रीवियस क्वेश्चन में भी हमने ये चीज देखी थी, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन हो गई, हॉस्पिटल मैनेजमेंट हो गया, जहां पर कोई प्रॉब्लम अगर आती है इमीडिएट हम लोगों को उसका सॉल्यूशन लेना है। उस समय पर डिस्कशन का कोई रोल नहीं होता, बस जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए इमीडिएट हम लोगों को एक्शन लेना है, तो वो होता है action research. Hospital management, school education, बच्चों से रिलेटेड कोई भी काम यहाँ पे हो रहा है, हमेशा आपका करेक्ट आंसर होगा एक्शन रिसर्च।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि ugc net paper 2 preparation के लिए कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम लेकर आए हैं, जो कि पेपर के पैटर्न एंड डिफिकल्टी लेवल को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। स्टडी मटेरियल में आपको फुल सिलेबस नोट्स यानी कि पेपर 2 के कंप्लीट 10 यूनिट्स मिलते हैं। साथ ही एमसीक्यूज में आपको most important, most repeated and most expected questions की सीरीज मिलती है, जो कि एज इट इज हर साल एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये एमसीक्यू सीरीज आपको इस एग्जाम के बाद इंटरव्यू को क्वालिफाई करने में भी मदद करेगी। एंड स्टूडेंट्स, आपके सामने जो भी पेपर 2 के सब्जेक्ट्स की लिस्ट है उसको आप चेक कीजिए। आपका जो भी सब्जेक्ट इसमें है तो स्क्रीन पर दिए गए किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से आप कॉन्टैक्ट करके स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। जनरली इसकी फी है 1600 रुपीज, लेकिन आज मैं आपको दे रही हूँ फ्लैट 20% ऑफ, यानी कि इसके लिए आपको पे करना है सिर्फ और सिर्फ 1280 रुपीज, जो कि लगातार लाइफ टाइम आप यूज कर सकते हो और भी टीचिंग लेवल एग्जाम में आपको ये मदद करेगा। Next question is, which of the following research firms aims primarily at putting to use, uh, use the theoretical advances with an eye on exploring the potential for journal, generalizability? So, इस क्वेश्चन में बहुत कंफ्यूजन हो सकता है स्टूडेंट्स को। आपको इसमें सिर्फ एक कीवर्ड याद रखना है, जहां पे भी हम जर्नलाइजेबिलिटी के पोटेंशियल को एक्सप्लोर करने की बात करते हैं, ठीक है, उसकी प्रगति की ओर ध्यान देने की बात करते हैं, तो कौन सा रिसर्च होता है? ये कीवर्ड मैंने आप लोगों को बहुत बार बताया है अगर आपने थियोरी लेक्चर्स देखे हैं। सो, इसका करेक्ट आंसर होगा option number 4, that is applied research. आपका ऑप्शन अगर स्टूडेंट्स करेक्ट है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपका आंसर ये गलत था तो मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले आता है हमारे पास प्योर रिसर्च, जिसको फंडामेंटल रिसर्च भी बोला जाता है। उसके बाद आते हैं action research and applied research. Action research मैंने आपको बताया इमीडिएट, जहां पर हम लोगों को क्विक वहां क्विक एक्शन कहीं पर लेना है, कोई प्रॉब्लम होगी सोचना नहीं है, डिस्कशन नहीं करना है, किसी से परमिशन नहीं लेनी है, बस उसको प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्विक एक्शन लेना होगा। इस तरह का कोई एग्जाम्पल मिलेगा तो वो एक्शन रिसर्च के अंदर आएगा। अप्लाइड रिसर्च में आता है कि हम एक्सप्लोर करते हैं, हम सोचते हैं कि अच्छा ये कंडीशन हो गई है तो हम ये ये प्रोसेस को फॉलो करें या नहीं करें, इस तरह की चीजें आती हैं अप्लाइड रिसर्च में। Next is bibliography given in a research report. तो आप लोगों को पता है कि रिसर्च में थीसिस होती है, बिब्लियोग्राफी भी उसके अंदर इंक्लूड की जाती है। तो बिब्लियोग्राफी को ऐड करने का क्या कारण होता है? Helps those interested in further research, यानी कि आगे आने वाले समय में सेम टॉपिक पर अगर कोई रिसर्च करना चाहता है तो ये उसको मदद करता है। Shows vast knowledge of the researcher, यानी कि रिसर्चर के बारे में जो शोध करता है उसके बारे में ये पूरा ज्ञान हमें बताता है। मेक्स द रिपोर्ट ऑथेंटिक, यानी कि रिपोर्ट को प्रामाणिकता ये देता है। And it in an optional part of report, यानी कि ऑप्शनल होता है, इसको रखना या नहीं रखना हमारी चॉइस होती है। सो करेक्ट आंसर क्या है, जल्दी से इसको आप लोग मार्क कर लीजिए अपनी नोटबुक में। अभी मैं आंसर बता रही हूँ, that is option number 1, helps those interested in further research. For example मान लीजिए कि किसी भी सोशल प्रॉब्लम से रिलेटेड मेरे, अ, मैं अभी रिसर्च कर रही हूँ, ठीक है, आने वाले समय में, अभी 2023 में मैं ये रिसर्च कर रही हूँ, 2025 में मान लीजिए आप में से कोई student as it is topic पर रिसर्च करने वाले हैं, तो आप लोग अगर देखना चाहते हो कि अच्छा अंकिता मैम ने इस टॉपिक पर क्या रिसर्च किया था, उनको क्या-क्या चीजें मिली, कैसे-कैसे उन्होंने हेल्प किया था, वो सारी चीजें देखने के लिए आप बिब्लियोग्राफी देख सकते हो। आगे समय में फ्यूचर में जो भी इस टॉपिक पे रिसर्च करेगा उनको बिब्लियोग्राफी से मदद मिल जाती है। Next is in which method of research the independent variable is manipulated to observe and measure its effect on dependent variables. Correct? So यहाँ पे इंडिपेंडेंट वेरिएबल यानी कि इंडिपेंडेंट क्या होता है, स्वतंत्र चर, और यहाँ पे डिपेंडेंट वेरिएबल दो तरह की चीजों की बात की गई है। तो जहाँ पर भी ये दो इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल्स की बात आ जाती है एंड उनके मैनिपुलेशन ऑब्जर्वेशन का इफेक्ट दूसरे वेरिएबल पे पड़ता है, तो वो रिसर्च होता है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। अब एक्सपेरिमेंटल रिसर्च के एक एग्जांपल बताती हूँ। साइंस की केमिस्ट्री लैब में बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं। एक एक्सपेरिमेंट में हमने एक केमिकल को दूसरे केमिकल से मिला दिया, अब इसका हम देखेंगे कि क्या इफेक्ट पड़ा। इसमें हमने तीसरा केमिकल अगर और मिला देना है तो फिर हम देखेंगे कि इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो एक्सपेरिमेंट करेंगे, एक एक करके देखेंगे कि कौन सा वेरिएबल, कौन सा चर एक दूसरे पर निर्भर है, कौन सा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अरेंज करना है हमें रिसर्च के डिफरेंट स्टेप्स को इन अ करेक्ट सीक्वेंस। छह स्टेप्स होते हैं रिसर्च के जो यहाँ पर दिए गए हैं। सबसे पहला कौन सा होता है? अब देखो सबसे लास्ट तो होगा रिजल्ट एंड डिस्कशन, तो सभी में ऑप्शन नंबर सिक्स है। एंड सबसे पहले है वन एंड टू। अब इसमें से हमने देखना है identification of research problem, listening to research objectives. सबसे पहले क्या होनी चाहिए, आप रिसर्च क्यों करोगे? आप तभी किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढोगे जब आपके पास कोई प्रॉब्लम होगी, है ना। तो सबसे पहले आ जाएगा ऑप्शन नंबर वन, इस वजह से ये दो ऑप्शंस को हमने एलिमिनेट कर दिया। ऑप्शन नंबर वन आ गया, उसके बाद ऑप्शन नंबर टू, क्योंकि इन दोनों ऑप्शंस में देखो यही सीक्वेंस है। उसके बाद ऑप्शन ये फाइव में आ गया, ये सिक्स में आ गया, ये भी सेम है एंड ये भी सेम है। अब कंफ्यूजन है थर्ड एंड फोर्थ में, कौन सा पहले आएगा। पहले आ गया रिसर्च प्रॉब्लम पता होनी चाहिए, रिसर्च का ऑब्जेक्टिव पता होना चाहिए, उसके बाद डेटा को कलेक्ट करना है या फिर मेथड्स को यूज करना है। इन दोनों में आप अच्छे से समझ लीजिए और इसका करेक्ट आंसर है option number two, that is पहले हम लोगों को मेथड देखना है। रिसर्च के बहुत सारे मेथड्स होते हैं जो कि ऑलरेडी मैं डिटेल में आप लोगों के साथ बहुत बार डिस्कस कर चुकी हूँ। उन मेथड्स में देखेंगे कौन सा रिसर्च का मेथड यहाँ पे यूज होगा, उस मेथड को ध्यान में रखते हुए फिर हम क्या करेंगे, डेटा को कलेक्ट करने के लिए शुरू हो जाएँगे। ठीक है, अगर स्टूडेंट्स आपने इस तरह के टॉपिक डिटेल में अभी तक नहीं देखे हैं तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं वहाँ पर आपके साथ लिंक्स शेयर कर दूँगी।
Next question is in which of the following there is considerable scope for violation of research ethics. Research ethics का मतलब होता है नैतिकताएं। अब रिसर्च की नैतिकताओं की नैतिकताओं का उल्लंघन करना यानी कि वायलेशन करने का क्या यहाँ पे पॉइंट है, ये पूछा गया है। Problem formulation, data interpretation, hypothesis making, reporting of research result या फिर using research tools prepared by others. So अगर इनमें से कौन सा स्टेप हम फॉलो करेंगे और हम हमें काउंट कर दिया जाएगा कि हमने रिसर्च की नैतिकताओं का उल्लंघन किया है। तो सबसे पहला तो इसमें आ जाएगा किसी दूसरे के रिसर्च टूल्स को यूज करना, ठीक है। सो ई ऑप्शन तो इसमें आना ही आना था, करेक्ट। उसके बाद आ गया D, reporting of research results, यानी कि अपने जो भी रिसर्च रिसर्च के रिजल्ट्स आए उसमें हमने बदलाव कर दिए। मान लीजिए मेरा रिजल्ट आया था 8.9, मैंने क्या कर दिया उसको 9.0 कर दिया। ये थोड़ा सा चेंज है बट रिसर्च में हमने यहाँ पे बेईमानी कर दी, ये रिसर्च की नैतिकताओं के खिलाफ होता है। एंड नेक्स्ट है यहाँ पर option number B, data interpretation, यानी कि डेटा की व्याख्या करना। Next question, in which of the following formats research abstract is a must. तो रिसर्च एब्स्ट्रैक्ट किसमें जरूरी होता है? रिसर्च के आर्टिकल में, सेमिनार पेपर में, थीसिस में या फिर रिसर्च सिनॉप्सिस में। तो स्टूडेंट ये जो बेसिक टर्म्स है ना, article, synopsis, seminar, thesis, bibliography, अगर आप लोगों को पता है कि ये सब टर्म्स क्या होती है, आपको इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। लेकिन अगर आप में से किसी भी स्टूडेंट को इन सभी टर्म्स में कंफ्यूजन है, इनका मीनिंग ही नहीं पता, जो कि एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो भी आप मुझे कमेंट कर दीजिए कि बेसिक टर्म्स पे एक वीडियो बनाएं, ताकि मैं जल्दी से जल्दी इन टर्म्स पर आपके लिए वीडियो लाऊं और अपकमिंग एग्जामिनेशन में आपको मदद मिल जाए। तो रिसर्च में जो एब्स्ट्रैक्ट होता है वो यूज होता है सबसे पहले रिसर्च आर्टिकल में भी, सेमिनार पेपर जो बनाते हैं उसमें भी यूज होता है एंड थीसिस में भी यूज होता है। रिसर्च के साइनॉप्सिस या सिनॉप्सिस, जिसको कि सारांश बोला जाता है, इसमें एब्स्ट्रैक्ट को यूज नहीं किया जाता। इसमें सिर्फ यही होता है कि पूरे रिसर्च में हमने क्या किया उसका एक निचोड़ कम शब्दों में बताया जाता है रिसर्च सिनॉप्सिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव रिसर्च से रिलेटेड। इसमें पूछा गया है qualitative research paradigm emphasizes participant perceptives and uses an empirico-inductive approach. And statement 2 बोलती है in the same research project it is neither possible nor desirable to use both the research paradigms together. So statement based question, इसमें क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव की बिल्कुल डायरेक्ट डेफिनेशन दी है जो कि हमने एज इट इज डिस्कस की थी। इसमें क्या है, स्टेटमेंट वन तो बिल्कुल करेक्ट है जो बोलती है कि क्वांटिटेटिव रिसर्च क्या करते हैं, पार्टिसिपेंट की यानी कि जो भी रिसर्चर होते हैं उनके पर्सपेक्टिव से काम करते हैं एंड एम्पेरिको यानी कि एम्पेरिकल इंडक्टिव रिसर्च को ये यूज करते हैं। एम्पेरिको या एम्पेरिकल वर्ड जहां पर भी आपको नजर आता है अनुभव जन्य, इसका मतलब होता है कि हम यहाँ पे ऑब्जर्वेशन और अपने एक्सपीरियंस के साथ काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है and statement two is incorrect.
Next question is what is the usual sequence of steps in the scientific method? So scientific method के steps यहाँ पर दिए गए हैं, पांच steps given हैं, आपको बताना है सबसे पहले कौन सा step आएगा। सो, इसको अच्छे से देखिए, वीडियो को पॉज कीजिए एंड इसका करेक्ट answer मैं बता रही हूँ, that is option number two. So सबसे पहले felt need which is creating the problem. तो प्रॉब्लम क्यों हुई, क्या प्रॉब्लम है, ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद आता है identifying difficulty and problem statement formulation, कि ये प्रॉब्लम है, क्या ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है या छोटी सी प्रॉब्लम है। अगर एक्चुअल में लोगों को लगता है बड़ी प्रॉब्लम है तो ही हम इस पे रिसर्च करेंगे। अगर ये छोटी मोटी प्रॉब्लम है जिसपे किसी का ध्यान भी नहीं जाता तो उस चीज पे रिसर्च नहीं होगी। तो उस चीज को आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है, उसको पहचानना बहुत जरूरी है। तीसरा आ जाएगा hypothesis making by identifying the variables. हाँ, यानी कि जो भी वेरिएबल्स हमने देखे उनके उनको ध्यान में रखते हुए परिकल्पना करना। उसके बाद आ जाता है collection of data using appropriate research tools. ठीक है, किस तरह से कौन से मेथड को यूज करके डेटा को कलेक्ट करना है जो रिसर्च के सॉल्यूशन तक जाने में मदद करेगा उसको कलेक्ट करना। Then data analysis and interpretation, ये मोस्ट प्रोबेबली लास्ट में ही ऑप्शन आता है। Next question is given below are two statements, action research is cyclic. देखो फर्स्ट क्वेश्चन में फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने बताया कि एक्शन रिसर्च साइक्लिक होता है, चार फेजेस हैं, ये साइकिल की तरह बस यही चार फेजेस पे गोल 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 घूमता है। प्लान, एक्ट, ऑब्जर्व, रिफ्लेक्ट। देखो सेम क्वेश्चन स्टूडेंट्स, अगर आपने पहला क्वेश्चन अच्छे से सुना था तो आप लोगों को ये क्वेश्चन बिल्कुल आप सही करते जो कि 2021 में पूछा गया है। इसीलिए मैं कहती हूँ हर एक क्वेश्चन को अच्छे से समझिए, क्योंकि एनटीए के पास कोई नया सिलेबस नहीं आता हर साल, वही क्वेश्चंस को घुमा करके पूछा जाता है। ठीक है, दूसरा यहाँ पे purpose of action research is to develop a theory to explain causal relationship among variables. बहुत इजी क्वेश्चन है, answer नोट कीजिए एंड मैं बताती हूँ इसका answer है ऑप्शन नंबर थ्री। ये स्टेटमेंट बिल्कुल इनकरेक्ट है क्योंकि एक्शन रिसर्च इमीडिएट एक्शन लेता है। उस समय पे अगर हम थ्योरी बनाने लग गए, डॉक्यूमेंट्स रेडी करने लग गए, किसी से परमिशन मांगने लग गए तो कुछ नहीं होगा, तो एक्शन रिसर्च का कोई मतलब ही नहीं है। ठीक है, एंड इसमें ये साइक्लिक प्रोसेस को फॉलो करता है जो कि बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। Next question is use of ICT in research facilitates access and accuracy of research findings, and इसका रीजन ये बताया गया है, a researcher has to follow various styles of referencing and format while writing a thesis with an intent for deriving support from ICT. इसमें पहली स्टेटमेंट में ये बोला गया है कि रिसर्च के दौरान अगर हम आईसीटी यानी कि कंप्यूटर, इंटरनेट, ये सब चीज़ों का, टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं तो इजीली हम डेटा कलेक्ट कर सकते हैं और हमारे रिसर्च का जो रिजल्ट होगा वो बिल्कुल एक्यूरेट होगा, वो बिल्कुल सटीकता के साथ काम करेगा। इसका कारण ये बताया गया है कि रिसर्चर को बहुत सारे रेफरेंसिंग के स्टाइल और फॉर्मेट फॉलो करने पड़ते हैं रिसर्च थीसिस के लिए, जिसमें कि आईसीटी उनको बहुत ज्यादा मदद करता है। तो आपको क्या लगता है कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं? सो करेक्ट answer क्या होगा?
ये तो बिल्कुल करेक्ट है कि कंप्यूटर से अगर हम मदद करते हैं रिसर्च में तो इजीली काम हो जाएगा, सटीकता से काम होगा, लेकिन इसका कारण बिल्कुल स्टेटमेंट गलत है। Next question is which of the following research is intervention based, cyclic in nature and improved improvement focused. So कौन सी साइक्लिक होती है? देखो एक ही वर्ड से आपको करेक्ट answer आ जाएगा, एक्शन रिसर्च। कुछ नहीं पढ़ना, ये छोटे-छोटे से कीवर्ड्स हैं जो कि मैं आपको इस कंप्लीट session में बता रही हूँ। देखो स्टूडेंट्स, इससे पहले मैंने आप लोगों के लिए वन यूनिट वन आवर वाला session भी लाया, एक घंटे में हमने कंप्लीट research aptitude, एक घंटे में हमने कंप्लीट Teaching Aptitude, इस तरह से टोटल टेन यूनिट्स कवर की थी। उसके बाद वन यूनिट ट्वेंटी मिनट्स में कवर की थी, ये सीरीज भी मैं आपके लिए लेकर आई थी जिसमें सिर्फ इस तरह के शॉर्ट tricks मैंने आपको बताए थे, छोटे-छोटे वर्ड से आप कैसे answer को आइडेंटिफाई कर सकते हो ये बताया था। तो अगर आपने वो देखे होंगे तो मुझे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि इस मॉक टेस्ट में फिफ्टी में से आप लोग फोर्टी फाइव प्लस इजीली स्कोर कर सकते हो। जरूर मुझे कमेंट करके बताइएगा आपका स्कोर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैम्पलिंग केसेस। सैम्पलिंग क्या होता है? नमूनाकरण। हजार लोग मेरे पास है, ठीक है, हजार लोग हैं, मैं गई रिसर्च करने के लिए किसी कॉलेज में, हजार बच्चे सामने रख दिया, मैं हजार लोगों से तो क्वेश्चन नहीं पूछूँगी, लेकिन हजार में से मैंने क्या किया, सिर्फ टॉप हंड्रेड बच्चों को सिलेक्ट कर लिया। टॉप हंड्रेड वो किसी भी बेसिस पे हो सकते हैं, स्कॉलर स्टूडेंट्स भी हो सकते हैं जो गेम्स में बेस्ट हैं वो भी हो सकते हैं। रेंडमली पहले सौ बच्चे जो मुझे गेट पर दिख गए मैंने उनको बुला लिया। ये क्या हो गए, ये हजार में से मैंने सैंपल ले लिया हंड्रेड का। सो सैंपल केसेस का मतलब क्या होता है, सैंपल मैंने बता दिया। अब इजीली इस क्वेश्चन का answer आप दे सकते हो, अच्छे से इसको समझ लीजिए। इसका मतलब होता है sampling of people, newspaper, television programs etcetera. So sampling of people यहाँ पे, सैम्पलिंग ऑफ स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने किया। A research method which focuses on establishing causal relationship with controls among variables, independent, mo-, moderator and dependent is called. इसको क्या बोला जाता है? इसको एक्सपेरिमेंटल रिसर्च बोला जाता है। प्रीवियस ईयर, प्रीवियस क्वेश्चन भी हमने किया, इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वेरिएबल्स के बीच में कैजुअल रिलेशनशिप था एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में। Next is a university teacher plans to study the performance of student in implementing specific projects in term of their creativity level. So, students की क्रिएटिविटी कितनी ज्यादा है उसको ध्यान में रखते हुए एक उनका परफॉर्मेंस चार्ट एक यूनिवर्सिटी में टीचर्स ने बनाया। सो, इसमें कौन सा रिसर्च यूज होगा? इसमें आपके पास ex post facto research use होगा। एक्स पोस्ट फैक्टो होता है आफ्टर द इंसिडेंट, यानी कि कुछ प्रॉब्लम हो गई उसके बाद हमें पता चलता है कि अच्छा ये हो गया है, अब हमें पता चल रहा है, अब उसके बाद हम रिसर्च करेंगे। So ex post facto, post का मतलब ही होता है बाद में।
Which of the following sampling methods are in research are non-probability based? So sampling we have already discussed. Sampling में दो types होते हैं, probability and non-probability. Correct? So probability के four types, non-probability के four types आपको 100% exam में आएंगे ही आएंगे। 10 मिनट का टॉपिक है प्रोबेबिलिटी और उसके दोनों टाइप्स, ठीक है, सैम्पलिंग और उसके दोनों टाइप्स 10 मिनट का टॉपिक है एंड आपके 4 नंबर पक्के हो सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे नॉन प्रोबेबिलिटी के टाइप्स जल्दी से देखिए, मैंने tricks के साथ आपको ये प्रीवियस वीडियो में बताए हैं। तो इसका करेक्ट answer है बी, डी एंड ई। ये तीनों टाइप्स किसके अंदर है? नॉन प्रोबेबिलिटी के। बाकी क्लस्टर और रैंडम किसके अंदर आता है? प्रोबेबिलिटी के। बाकी के जो रिमेनिंग है आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए स्टूडेंट्स, ये होमवर्क क्वेश्चन है, आप लोगों की बहुत अच्छी revision हो जाएगी। कमेंट करके बताइए कि प्रोबेबिलिटी के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं, नॉन प्रोबेबिलिटी के कौन-कौन से 4 टाइप्स होते हैं, जल्दी से बताना। Next question is statement match the following, जिसमें कि फॉर्मेट ऑफ प्रेजेंटेशन है, दूसरी तरफ डिस्टिंक्टिव फीचर्स है। हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स यहाँ पर इस क्वेश्चन को देख सकते हो, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है I think, यहाँ पर आप इसको देख लीजिए। सो, यहाँ पर ये देख सकते हो, ठीक है, thesis, dissertation, research paper, workshop, seminar, जैसे कि मैंने बताया ये छोटी-छोटी टर्म्स हैं जो कि बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करती हैं, तो इस पे एक सेपरेट वीडियो चाहिए तो बता दीजिए। सो थीसिस एंड डिसर्टेशन, इस ये क्या होता है, एक सिस्टमैटिक प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट होता है जो कि एक यूनिवर्सिटी आपको बताती है रिसर्च के दौरान। रिसर्च पेपर क्या होता है, रिसर्च पेपर एक प्रेजेंटेशन होते हैं, जो भी आपने रिसर्च किया उसका समरी, उसको एक फटाफट से संक्षिप्त में बताया जाता है कि पूरे रिसर्च में हमने ये किया, ठीक है। वर्कशॉप क्या होता है, वर्कशॉप एक target oriented group based reflection होता है, इसमें एक ग्रुप डिस्कशन हम बोल सकते हैं, सभी लोगों को कलेक्ट किया जाता है एंड उनको सिखाया जाता है इसमें काम। सेमिनार क्या होता है, seminar is a reflective deliberations based on specific theme, कोई टॉपिक पर आप लोगों को इधर नॉलेज शेयर किया जाता है सेमिनार्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when a research problem is related to heterogeneous यानी कि different type of population, the most suitable sampling. बहुत तरह के लोग हैं हमारे पास, मेल भी है, फीमेल भी है, जिसमें छोटे बच्चे भी हैं, बड़े बच्चे भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, सब लोग हैं। तो इस तरह के अगर लोग आपके सामने हैं तो आपको सैम्पलिंग करनी है, ठीक है। तो कौन सा सैम्पलिंग मेथड बेस्ट होता है, तो उसके लिए स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग बेस्ट होता है। स्ट्रेटिफाइड को याद रखना है स्ट्राटा से, स्ट्राटा का मतलब होता है ग्रुप, ठीक है। अलग-अलग टाइप के ग्रुप है, जैसे मेल फीमेल, आगे भी उनको एज में डिवाइड किया जाएगा। Next question is which of the following is not true about e journals. E journal के हिसाब से कौन सा ट्रू नहीं है? देखो ये भी एक बेसिक टर्म है, इसको ई पत्रिका बोला जाता है, जल्दी से इसको पढ़ लीजिए क्वेश्चन को एंड answer नोट कर लीजिए अपने पास। करेक्ट answer है they are always free of cost. ठीक है, सो ई जर्नल्स क्या होते हैं? ऑलवेज फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं। ये स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। बाकी इसकी स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही है। बेसिक डेफिनेशन है ये इसकी। When academicians are called to deliver lectures or presentation to an audience on certain topic or set of topic of educational nature. देखो, किसी भी शिक्षावादी को अगर कोई टॉपिक दे दिया जाता है एंड बोला जाता है कि बहुत से बच्चे हैं आपके सामने, उनको आपने इस टॉपिक पर जो है समझाना है, तो उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है सेमिनार। आपके कॉलेज में भी आपने देखा होगा सेमिनार्स बहुत होते हैं। ठीक है, सो ये छोटे-छोटे डिफरेंसेस है जो कि इंपॉर्टेंट है, मैं बार-बार इस चीज पर फोकस कर रही हूँ। Next is the written format of a research work is known as. So research work का जो रिटन फॉर्मेट होता है उसको रिसर्च रिपोर्ट बोला जाता है। Next question in in research methodology interpretation is the search of. Interpretation किस चीज को ढूंढना होता है, व्याख्या करना किस चीज को ढूंढना होता है? ये होता है रिसर्च की फाइंडिंग्स को कि एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या है एंड हमें सॉल्यूशन पता है कि ये इसका सॉल्यूशन हो सकता है, कैसे उसके पास तक पहुंचना है। Next we have types of research and उसके फीचर्स जो कि हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स भी यहाँ पर देख सकते हो। ठीक है, सो एक्सप्लोर करना, जिस चीज के बारे में नहीं पता, उस बिल्कुल भी नहीं पता या एक दो परसेंट नॉलेज है, उस चीज के बारे में खुद से फाइंड आउट करना चीज को। ठीक है, एक्सप्लेन करना, लंबे समय तक चलने वाला रिसर्च हिंट्स मैंने दे दिए एंड answer आप इसका यहाँ पर देख सकते हो। हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए भी ये अवेलेबल है। Next question is a non government organisation conducted a study in gram panchayat. किसी नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने आपकी ग्राम पंचायत में एक स्टडी रखवाई जिसमें कि इम्पैक्ट देखा गया campaign approach on enrolment and retention of rural elementary school children. ठीक है, बच्चों से रिलेटेड है, समझने की ज्यादा डिटेल में जरूरत नहीं है, बस इतना समझ लीजिए कि कैंपेन रखा गया ग्राम आपके गांव में जाकर के, जहां पर के एलिमेंट्री रूरल एलिमेंट्री स्कूल बच्चों पर फोकस किया गया कि उनकी कितनी एनरोलमेंट है, कितने बच्चे आते हैं और क्या प्रोसेस है। तो इस तरह के रिसर्च, इस तरह के प्रोसेस को किस रिसर्च के अंदर रखा जाता है? इसको फील्ड एक्सपेरिमेंट के अंदर रखा जाता है, यानी कि मैदानी प्रयोग। इसमें क्या होता है, आप वो लोग फील्ड में जाते हैं, जगह जगह जाते हैं, लोगों से रिव्यूज लेते हैं, अलग अलग स्कूल में जाकर के रिजल्ट देखते हैं। तो ये थे आज के 25 क्वेश्चंस। आई होप स्टूडेंट्स आप लोगों ने इसमें अच्छा स्कोर किया होगा। अगर नहीं किया है तो अभी भी एग्जामिनेशन में बहुत समय है, आप लोग बहुत अच्छे से अभी भी तैयारी कर सकते हो। इसी के लिए paper 1 का एक क्रैश कोर्स हम लेकर आए हैं जो कि 100% सिलेक्शन की गारंटी देता है। इसमें daily live lectures, full syllabus recorded session, 60 plus mock test, last 10 year question paper with solution, complete notes जिसमें 10 यूनिट्स कवर होती हैं paper 1 की, 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक हम आपको देते हैं जो कि एज इट इज एग्जाम में बहुत बार आते हैं।
सो, इस क्रैश कोर्स को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स में से आप किसी भी एक पर व्हाट्सएप की मदद से कांटेक्ट कर सकते हो। एंड इसके लिए आपको फीस पे करनी है सिर्फ थर्टी टू हंड्रेड रुपीज, जिसको लगातार वन ईयर तक आप यूज कर सकते हो। इसका मतलब क्या हुआ कि 2023 में अभी जैसे फरवरी में एग्जाम है, देन वी हैव जून में एग्जाम, देन वी हैव दिसंबर में एग्जाम। ये तीनों ही एग्जाम्स आपके सिर्फ इसी क्रैश कोर्स से सिर्फ और सिर्फ थर्टी टू हंड्रेड रुपीज में कवर हो जाएंगे। ये फीस सिर्फ आपको एक ही बार देनी है पूरे साल के लिए, ठीक है। सो आई होप स्टूडेंट्स आपको ये सेशन पसंद आया। अगर आप चाहते हो कि ये सीरीज को मैं कंटिन्यू रखूं तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। So thank you so much for watching the session and I wish you all the very best.